हेलो नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका shalu art class में। तो chapter 16, अ, विविध, अ, जो है, अ, चैप्टर है उसका part 3 में लेकर आई हूँ। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से बौद्ध धर्म का सबसे प्राचीन स्तूप कौन सा है? तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, सारनाथ। अगला प्रश्न है, तक्षशिला का सबसे महत्वपूर्ण स्तूप है, स्तूप है तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर हमारा जो है ए सही हो जाएगा, धर्मराजिका स्तूप। अगला प्रश्न है, सांची स्तूप कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, विदिशा में। अगला प्रश्न है, सांची जाना जाता है, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, बौद्ध स्तूप के लिए। अगला प्रश्न है, सांची स्तूप पर किस लिपि में संदेश खुदा हुआ है? ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, ब्राह्मी। अगला प्रश्न है, निम्न में से सही मिलान करना, एक सही मिलान है मतलब बाकी के सही मिलान नहीं है, कौन सा है? ऑप्शन नंबर हमारा बी सही हो जाएगा, सांची और प्रसिद्ध स्तूप है, ये एक सही मिलान है, बाकी के सही मिलान नहीं है। अगला प्रश्न है, सांची के स्तूप है, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, आकार में अर्धवृत्ताकार। अगला प्रश्न है, सांची स्तूप पर किस लिपि में संदेश खुदा हुआ है? ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, ब्राह्मी। अगला प्रश्न है, भरहुत स्तूपों का काल है, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, शुंग काल। अगला प्रश्न है, विश्व का सबसे बड़ा स्तूप कहाँ है? ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, जावा में। अगला प्रश्न है, चैत्य को कहा जाता है, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, पूजा घर। अगला प्रश्न है, अमरावती स्तूप स्थित है, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, आंध्र प्रदेश में। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा भवन अष्टभुजाकार है? ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, शेरशाह सूरी का मकबरा सासाराम। अगला प्रश्न है, राघव कनेरिया को किस रूप में जाना जाता है? ऑप्शन नंबर सी मूर्तिकार के रूप में। अगला प्रश्न है, जूट माध्यम से मूर्तिकला के प्रयोग कौन करता है? ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, मृणालिनी मुखर्जी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, कनिष्क की मूर्ति किस काल की देन है? ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, शुंग काल की। अगला प्रश्न है, मूर्तिकला की उस शैली को क्या कहते हैं जो ग्रीक रोमन कला से प्रभावित रही? ऑप्शन नंबर हमारा जो है सी सही हो जाएगा, गांधार। अगला प्रश्न है, चोल वंश में निर्मित नटराज मूर्तियों में सर्वोत्तम शिव नटराज की मूर्ति प्राप्त हुई। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, तंजौर या तमिलनाडु में। अगला प्रश्न है, अमरावती की मूर्तियों पर किसका प्रभाव दिखाई देता है? ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, रोमन प्रभाव। अगला प्रश्न है, गंगा अवतरण नामक रिलीफ मूर्ति कला की विषय वस्तु है। ऑप्शन नंबर बी भागीरथी, भागीरथ की तपस्या। अगला प्रश्न है, किस शैली में भगवान बुद्ध को केश तथा मूछों से युक्त बताया गया है? ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, गांधार शैली। अगला प्रश्न है, रामायण के अनुसार सीता की स्वर्ण प्रतिमा किसने बनाई थी? ऑप्शन नंबर बी सही, डी सही हो जाएगा, राम। ओके। अगला प्रश्न है, अवतार सिंह पवार संबंधित हैं। ऑप्शन नंबर हमारा जो है सी सही हो जाएगा, मूर्ति कला से। अगला प्रश्न है, श्रवण बेलगोला में गुमतेश्वर की मूर्ति का निर्माण किसने करवाया था? ऑप्शन नंबर हमारा डी सही हो जाएगा, चामुंड राय ने। अगला प्रश्न है, भारत में कुषाणकालीन मूर्तियाँ बड़ी संख्या में किस संग्रहालय में उपलब्ध हैं? ऑप्शन नंबर हमारा जो है ए सही हो जाएगा, मथुरा संग्रहालय में। अगला प्रश्न है, शंखो चौधरी कौन थे? ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, मूर्तिकार। अगला प्रश्न है, गुप्तकाल की सर्व प्रमुख विशेषता है। ऑप्शन नंबर हमारा जो है बी सही हो जाएगा, मंदिरों का निर्माण। अगला प्रश्न है, दिलवाड़ा मंदिर कहाँ है? ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, माउंट आबू में। चलिए अगला प्रश्न है, दिलवाड़ा मंदिर किस किससे बना है? ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, मकराना मार्बल से। अगला प्रश्न है, राजस्थान में माउंट आबू जो जैन मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है जाना जाता है। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, दिलवाड़ा मंदिर के रूप में। अगला प्रश्न है, दिलवाड़ा मंदिर है इसका, तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, संगमरमर मूर्ति कला। अगला प्रश्न है, चार मीनार कहाँ स्थित है? ऑप्शन नंबर सी हैदराबाद में। अगला प्रश्न है, खजुराहो किस कला के लिए प्रसिद्ध है? ऑप्शन नंबर सी वास्तुकला। अगला प्रश्न है, खजुराहो के प्रसिद्ध मंदिर किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन नंबर हमारा जो है सी सही हो जाएगा, मध्य प्रदेश। अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध खजुराहो मंदिर किस सौ वर्षों की अवधि में बनकर तैयार हुए? ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, उन्नीस सौ नौ सौ पचास से दस सौ पचास ईस्वी। अगला प्रश्न है, खजुराहो में कितनी संख्या में मंदिर हैं? ऑप्शन नंबर हमारा सी सही हो जाएगा, तीस। अगला प्रश्न है, चंदेल शासकों द्वारा निर्मित चतुर्भुज मंदिर कहाँ स्थित है? ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, खजुराहो में। अगला प्रश्न है, कंदरिया महादेव मंदिर कहाँ है? ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, खजुराहो में। अगला प्रश्न है, खजुराहो का सबसे बड़ा और भव्य मंदिर है। ऑप्शन नंबर हमारा जो है बी सही हो जाएगा, कंदरिया महादेव। अगला प्रश्न है, विख्यात कोणार्क का मंदिर किस प्रांत में है? ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, उड़ीसा। अगला प्रश्न है, उड़ीसा में सूर्य मंदिर किस शहर में है? ऑप्शन नंबर हमारा जो है डी सही हो जाएगा, कोणार्क। अगला प्रश्न है, कोणार्क किस देवता का मंदिर है? ऑप्शन नंबर बी सूर्य देवता का। चलिए अगला प्रश्न है, अपने रंग के कारण किस मंदिर को काला पैगोडा के नाम से भी जाना जाता है? ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, कोणार्क का सूर्य मंदिर। अगला प्रश्न है, कोणार्क का सूर्य मंदिर किसके द्वारा बनवाया गया था? ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, राजा नरसिंह देव।
अगला प्रश्न है, ब्लैक पैगोडा कहा जाता है। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, कोणार्क मंदिर को। अगला प्रश्न है, भारतीय चित्र एवं मूर्तियों में देव आकृतियों के सिर के पीछे बना चक्र किसका प्रतीक है? ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, सूर्य सम्मान चक्र का। अगला प्रश्न है, जंतर मंतर किसने बनवाया था? ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, राजा जय सिंह ने। अगला प्रश्न है, नई दिल्ली में स्थित जंतर मंतर किसके द्वारा बनवाया गया था? ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, राजा सवाई सिंह के द्वारा। अगला प्रश्न है, सवाई मानसिंह द्वारा बनवाया गया जंतर मंतर है। ऑप्शन नंबर ए, जयपुर में। अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध देवगढ़ का मंदिर उत्तर प्रदेश के किस नगर के समीप है? ऑप्शन नंबर बी, ललितपुर। अगला प्रश्न है, देवगढ़ का विष्णु मंदिर कब बनना शुरू हुआ था? ऑप्शन नंबर ए, पांचवी शताब्दी। अगला प्रश्न है, चट्टान काट कर बनाया गया द्रौपदी रथ कहाँ है? ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, महाबलीपुरम में। अगला प्रश्न है, पल्लव शासकों ने रथ वाले मंदिर किस स्थान पर बनवाए? ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, महाबलीपुरम। अगला प्रश्न है, द डिसेंट ऑफ गंगेज या गंगा अवतरण नामक पत्थर पर कटी रिलीफ मूर्ति कहाँ है? ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, महाबलीपुरम में। और आज का हमारा आखिरी प्रश्न, पल्लव कला के अंतर्गत किन कला केंद्रों का विकास हुआ? ऑप्शन नंबर सी, महाबलीपुरम का।